अनअकैडमी के प्लस फीचर्स के यदि बारे में यदि मैं आपको बताऊं तो लर्न लाइव फ्रॉम होम, आप घर से इसकी पढ़ाई कर सकते हो, सारे कोर्सेज की यहाँ पे पहुंच है, प्रैक्टिस टेस्ट यहाँ पे अवेलेबल है, बैच कोर्सेज अवेलेबल है, मेंटोरशिप एंड गाइडेंस, किसी भी टाइप का गाइडेंस ले सकते हो, सारे सिलेबस को कवर कराया जाता है, साथ ही जो डाउट क्लियरिंग है सेशन आयोजित किए जाते हैं, लाइव टेस्ट सीरीज़ भी यहाँ पे अवेलेबल कराई जाती है और जो पीडीएफ फॉर्म में आपको स्टडी मटेरियल घर बैठे आप तक पहुँचाया जाता है। तो ये सभी है इसके अनअकैडमी के प्लस फीचर्स जिनका आप फ़ायदा उठा सकते हो। और यदि बात करूँ comprehensive batch courses on UPTET, तो UPTET की आप में से जो भी प्रिपरेशन करना चाहता है वो इन एजुकेटर्स के द्वारा ये कोर्स चलाया जा रहा है, जो कि 25 जनवरी से 6 मार्च के बीच में, 25 जनवरी से 6 मार्च के बीच में आप इसमें एनरोल हो सकते हो और आप इसको क्रैक कर सकते हो। अगर सीटेट की मैं बात करूं तो final marathon classes, final marathon series for CTET 2021 के लिए चलाई जा रही है, जो इन एजुकेटर्स के द्वारा चलाई जा रही है। और ये जो सीरीज़ है वो 24 जनवरी से 30 जनवरी के बीच में चलाया जा रहा है। तो आप सीटेट की तैयारी यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप कोई भी कोर्सेज खरीदना चाहते हो और यदि आप मेरा रेफरल कोड टी टेन यदि आप अप्लाई करते हो, T E A one zero T ten the Excel Academy T ten आप अप्लाई करते हो तो आपको टेन परसेंट का ऑफ यहाँ पे मिलेगा। तो यह है अनअकैडमी के फीचर्स। इसके बाद हम देखेंगे व्यक्तित्व मापन की विधियां। देखो व्यक्तित्व का मापन करना है अब, तो व्यक्तित्व मापन की तीन विधियां होती हैं। एक होता है आत्मनिष्ठ विधियां, जिनको व्यक्तिनिष्ठ विधियां भी बोलते हैं या सब्जेक्टिव मेथड भी बोला जाता है, सब्जेक्टिव मेथड भी बोला जाता है। दूसरा होता है वस्तुनिष्ठ विधियां, है ना। तो पहला क्या हो गया, आत्मनिष्ठ या व्यक्तिनिष्ठ विधियां, दूसरा क्या है वस्तुनिष्ठ विधियां, और तीसरा क्या है प्रक्षेपी विधियां। ठीक है, समझ आ गया। अब यहां से क्वेश्चन कैसे बनता है, पहला क्वेश्चन ये बनता है कि इन विधियों में से कौन सी आत्मनिष्ठ है, कौन सी व्यक्तिनिष्ठ है, कौन सी प्रक्षेपी विधि है। तो एक तो आपको ये चीज याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन कैसे बनता है, दूसरा क्वेश्चन बनता है जैसे आ गए कि व्यक्ति इतिहास विधि है, जीवन इतिहास विधि है, केस स्टडी मेथड है, इसके जो रचयिता ये बनाने वाले कौन थे, प्रवर्तक प्रतिपादक कौन थे, तो एक क्वेश्चन इस पे बनता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन इस पे बनते हैं। अब हम देखेंगे सबसे पहले कि आत्मनिष्ठ विधियां कौन-कौन सी है। देखो आत्मनिष्ठ व्यक्तिनिष्ठ विधियां कोई भी जो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करती है, और वस्तुनिष्ठ हम देखते हैं एक तो सब्जेक्टिव पेपर आता है, एक ऑब्जेक्टिव पेपर आता है। ऑब्जेक्टिव में क्या होता है, जो चीजें राइट है वो राइट ही है, है ना।
किसमें? ऑब्जेक्टिव में। जैसे सबके लिए रीट का पेपर है तो रीट का पेपर ऑब्जेक्टिव है तो सबके यदि सही किया तो वन नंबर मिलना है, गलत किया तो कट जाना है, है ना। लेकिन सब्जेक्ट जो सब्जेक्टिव पेपर आता है उसके लिए अलग-अलग चीज़ें हैं। आप एक ही क्वेश्चन में किसी को पाँच मिलेंगे, किसी को चार मिलेंगे, किसी को तीन मिलेंगे। समझ आ रही है बात? और होती है तीसरी होती है प्रक्षेपी विधियां। प्रक्षेपी विधि, प्रक्षेपी का मतलब होता है फेंकना, है ना। तो उसे अभी देखेंगे हम। सबसे पहले हम देखते हैं कि आत्मनिष्ठ विधियां कौन सी होती है। तो सबसे पहले आत्मनिष्ठ में आत्मनिरीक्षण विधि। आत्मनिरीक्षण यानी खुद का सेल्फ निरीक्षण करना, सेल्फ ऑब्जर्वेशन करना, ये क्या है? आत्मनिरीक्षण विधि। इसके रचयिता कौन थे? विलियम वुंट और टिचनर। ये याद रखना है, विलियम वुंट और टिचनर क्या है? आत्मनिरीक्षण विधि के प्रतिपादक है, प्रवर्तक है। कौन? विलियम वुंट और टिचनर। इसके बाद आता है जीवन इतिहास विधि या केस स्टडी मेथड। जीवन इतिहास को टाइडमैन व्यक्ति इतिहास विधि, केस स्टडी, केस स्टडी जो मेथड होता है उसमें आता है टाइडमैन। तो इसका दो टाइप से क्वेश्चन बनता है। एक आता है कि जैसे प्रतिभाशाली बालकों के लिए क्या केस स्टडी होती है क्या, प्रतिभाशाली जो विशिष्ट बालक होते हैं तो विशिष्ट बालक में प्रतिभाशाली बालक भी आता है। तो बालक के कुछ ना कुछ या तो प्रॉब्लम होगी, मीन्स असामान्य होगा। प्रतिभाशाली बालक क्या होता है, वो भी नॉर्मल बालकों से अलग बालक होता है। तो एक तो आता है कि इस विधि के द्वारा कौन कौन से बालकों का जो है व्यक्तित्व का मापन किया जाता है। तो पहला विशिष्ट बालक, जो असामान्य बालक जिनको बोल सकते हैं, ठीक है, विशिष्ट बालक असामान्य। अब विशिष्ट बालकों में क्या आता है, प्रतिभाशाली भी आता है, मंदबुद्धि बालक भी आता है, समस्यात्मक बालक भी आता है। तो इन सभी का जो समस्यात्मक बालक है, मंदबुद्धि बालक है या प्रतिभाशाली बालक है, इन सभी का किससे किया जाता है, केस स्टडी इनकी की जाती है। नॉर्मल जो बच्चा है, आता है क्वेश्चन की सामान्य बच्चा है या साधारण बच्चा है, तो उसकी केस स्टडी नहीं की जाती है, ध्यान रखना। और ये स्टडी कौन करने वाले मैन कौन है, टायर्ड मैन है, ये स्ट्रिक्ट मैन है जो केस स्टडी करते हैं। तो इससे याद रखना है, ये टाइट मैन है, टाइड मैन, ठीक है, कैसे मान है, टाइट मैन है, स्ट्रिक्ट मैन है केस स्टडी करने वाले, तो इसे याद रख लोगे, टाइड मैन। केस स्टडी किसने किया, टाइड मैन ने। और विलियम वुंट और टिचनर क्या है, सेल्फ, सेल्फ निरीक्षण करते हैं, सेल्फ ऑब्जर्वेशन करते हैं अपने आप का। मैं ऐसा हूं, टिच करते हैं ना, किच टिच, ऐसा हूं नहीं, ये आप में गुण है, है। कितनी शानदार राजस्थानी भाषा कितनी शानदार होती है। यहाँ पे जैसे अभी मैंने वो क्या है उनका सुना किसी का अभी, तो कि राजस्थान उनका ही है ये, तो राजस्थानी भाषा कितनी जोरदार होती है ना। हाँ, किसी और को बोलना पड़ता है, अच्छा ये काम किया तो नहीं नहीं मैं अभी ये काम नहीं कर रहा ना। लेकिन हमारे, हमारी भाषा में, राजस्थानी भाषा में क्या बोलेंगे, मारवाड़ी में क्या बोलेंगे, काम किया इतना। तो ये टिच जो टिचनर वाले हैं ना, विलियम वुंट और टिचनर, ये है आत्मनिरीक्षण विधि के। समझ आ गया? जो केस स्टडी करते हैं वो मैन कैसे हैं, वो टाइट मैन है, स्ट्रिक्ट मैन है, टाइड मैन, याद रह जाएगा। क्वेश्चन जो आता है विशिष्ट बालक किसके लिए होता है, विशिष्ट बालक या असामान्य बालकों के लिए, ये भी आपको याद रखना है। प्रतिभाशाली, मंद बुद्धि, समस्यात्मक बालक, ये सब भी आपको याद रखना है। इसके बाद एक आता है प्रश्नावली विधि। प्रश्नावली विधि देखो, प्रश्नावली विधि का स्टार्ट तो क्या था सुकरात ने, लेकिन इसका मूल रूप से जो विस्तार किया, देखो प्रतिपादक सुकरात है, लेकिन सुकरात ने इसको काम में नहीं लिया। मनोविज्ञान में जो प्रयोग किया, काम में किसने लिया, काम में लिया वुडवर्थ ने। किसने लिया? वर्थ, आ, किसी इस प्रश्नावली विधि का वर्थ किसने किया? वुडवर्थ ने। और ये प्रश्नावली विधि के जनक कौन है? सुकरात। आते हैं ना ये चाणक्य, सुकरात के अनुसार ये जो शुद्ध आदर्श जो विचार होते हैं, इस टाइप से आपको याद रख लेना है। प्रश्नावली विधि सुकरात ने प्रश्नावली विधि, लेकिन वुडवर्थ ने इसका वर्थ प्रयोग किया है ना, किसमें? मनोविज्ञान में। एक आता है साक्षात्कार विधि, साक्षात्कार इंटरव्यू है ना। इंटरव्यू में क्या होता है, आमने सामने बैठकर एक दूसरे से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन किस लिए पूछा जाते हैं? उसके विचार जानने के लिए। इंटरव्यू का मीनिंग होता है कि आपके विचार जानने के लिए। तो विचार, विचारों का आदान प्रदान होता है। इसका जो आविष्कार हुआ था सबसे पहले अमेरिका में हुआ था, ठीक है। तो जो साक्षात्कार विधि है, आमने सामने बैठकर विचारों का आदान प्रदान, और सबसे पहले अमेरिका में हुआ था। ये दो टाइप की होती है, एक औपचारिक विधि होती है और अनौपचारिक विधि होती है। औपचारिक विधि मतलब औपचारिक विधि जैसे इंटरव्यू होता है, जैसे कंपटीशन में होता है, है ना, तो वो क्या है? औपचारिक। अनौपचारिक क्या है? साक्षात्कार हो रहा है, जैसे पागल साइकोलॉजिस्ट के पास जाता है तो साइकोलॉजिस्ट से मिलने जाता है तो वो क्वेश्चन होता है, विचारों का आदान प्रदान ही तो होता है, लेकिन वो क्या है? औपचारिकता नहीं है वहाँ, क्या है? अनौपचारिकता। तो समझ आती है कौन कौन सी विधियां हैं जो आत्मनिष्ठ विधियां हैं, जो व्यक्तिनिष्ठ विधियां हैं, है ना। कौन सी है? आत्मनिरीक्षण, आत्म से आत्मनिरीक्षण तो याद ही रह जाना है। उसके बाद आता है केस स्टडी और साक्षात्कार वाली इसी में होती है, और प्रश्नावली विधि याद रह जाना है। ये चार विधियां जो है वो किस में आती है? आत्मनिष्ठ व्यक्ति विधियों में आती है। तो मैंने बता दिया क्वेश्चन किस टाइप से आता है। एक तो पूछा जाता है कि विधियां कौन सी आत्मनिष्ठ है, कौन सी वस्तुनिष्ठ है, कौन सी प्रक्षेपी विधियां हैं। अभी हम फिर से कंपैरिजन कर लेंगे, एक बार इनको अलग अलग से देख लीजिए, या फिर आता है इनके आविष्कारक कौन है। अब हम देखेंगे व्यक्तित्व मापन की वस्तुनिष्ठ विधियां। पिछली बार हमने क्या देखा था? व्यक्तित्व मापन की आत्मनिष्ठ विधियां। अब वस्तुनिष्ठ विधियां कौन सी होती है? पहली है निरीक्षण विधि। निरीक्षण विधि जिसके सबसे पहले देखो वॉटसन है, जिसके प्रवर्तक कौन है, प्रतिपादक कौन है? वॉटसन है। इसको बहिर्दर्शन विधि कहते हैं, इसको सार्वभौमिक विधि कहते हैं। कैसे कहते हैं हम अभी जानेंगे। आपने एक कथन सुना होगा, ये कथन किसका है? आप मुझे चाहे जो बालक दे दो मैं उसे वैसा बना दूंगा जैसा आप कहोगे। ये किसने कहा था? बहुत ही फेमस कथन है, ये वॉटसन ने कहा था, चाहे जो बालक दे दो वैसा बना दूंगा। ये रिजल्ट उन्होंने कैसे निकाला? इन्होंने क्या करा, ऑब्जर्वेशन किया बालकों का कि ऐसी ऐसी परिस्थितियां अलग कर दी जाए तो बालक अलग बदल जाएंगे। ये मैं रिलेट कर रही हूँ कंपैरिजन के माध्यम से, मुझे नहीं पता कैसे कुछ किया उन्होंने, कैसे स्टेटमेंट दिया, ठीक है, लेकिन हमें एक मैच करके याद रखना है, वो स्टेटमेंट भी याद रखना है, साथ ही ये चीज भी याद रह जाएगी। यानी चाहे जो बालक दे दो वैसा बना दूंगा जैसा आप कहोगे। तो कैसे पता चला? जब निरीक्षण किया बालकों का, ऑब्जर्वेशन किया, तो ऑब्जर्वेशन मेथड के जो जनक है वो कौन है? वाटसन है। समझ आती है बात? अब इसमें क्या है, निरीक्षण करते हैं, बाहर लोगों को देखते हैं, इसीलिए बाह्य दर्शन, बाहर जो देखा जाता है वही निरीक्षण कर दिया, इसको सार्वभौमिक विधि भी बोला जाता है। समझ आती बात? अब ये जो है ये किस पे अध्ययन किया जाता है? जैसे छोटे बालक है, छोटे बालक है खुद से कुछ नहीं बताते तो हम उनका निरीक्षण करके उनका अध्ययन करेंगे। दूसरा जानवर है, जानवर क्या कुछ बोलेंगे तो उनका भी अध्ययन करके हम जानेंगे। पागलों का अध्ययन करना है तो छोटे बालकों, जानवरों और पागलों के अध्ययन में कौन सी विधि काम में ली जाती है? निरीक्षण विधि। निरीक्षण विधि के जनक कौन है? वॉटसन है, जिन्होंने क्या कहा था, चाहे जो बालक दे दो वैसा बना दूंगा जैसा आप कहोगे। समझ आती है बात? दूसरी विधि, हाँ, निरीक्षण दो प्रकार के होते हैं, औपचारिक भी हो सकते हैं और अनौपचारिक भी हो सकते हैं। जिसमें ये पता हो कि मेरा निरीक्षण हो रहा है, मेरा ऑब्जर्वेशन हो रहा है, तो वो विधि होती है औपचारिक विधि, उसमें हम थोड़ा सचेत भी हो जाते हैं। लेकिन जब पता नहीं होता है कि अपना निरीक्षण हो रहा है तो वो विधि कैसी होती है? अनौपचारिक विधि होती है। समझ आती है? दूसरी बात, समाजमिति विधि। समाजमिति विधि के प्रवर्तक है जे एल मोरेनो। कौन है? जे एल मोरेनो। इसमें क्या होता है, सामाजिक व्यक्ति के सामाजिक जीवन से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और उनके थ्रू निष्कर्ष निकाला जाता है। समझ आती है? किसी समूह की संरचना में अभी आता है कि समाजमिति विधि कहाँ कहाँ में लेनी चाहिए, तो समाजमिति विधि किसी समूह की संरचना का अध्ययन यदि करना है तो कौन सी विधि काम में लोगे? समाजमिति विधि। किसने दिया? जे एल मोरेनो ने। समझ आ रहा है बात? सोएल मोरेनो ने। तीसरी जो विधि है रेटिंग स्केल विधि, इसको बोलते हैं कर्म निर्धारण विधि। ये दिया था फ्रांसिस गाल्टन ने अठारह में दिया था। एक बात इससे कंपैरिजन करो, एक बात मैंने पहले बताई थी जब मैंने बुद्धि पढ़ाया था कि अठारह में फ्रांसिस गाल्टन ने सबसे पहले बुद्धि शब्द का प्रयोग किया था, याद आ रहा है आपको? उसी टाइम मैंने बताया कि मानसिक परीक्षण यानी मेंटल टेस्ट करना है, टेस्ट करो कि केटली में चाय गर्म है या ठंडी है, तो मानसिक परीक्षण शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? केटल ने किया था। उसी टाइम मैंने बताया था कि मानसिक आयु शब्द का सर्वप्रथम मानसिक आयु का विचार बिन्ने को आया था और सबसे पहले बुद्धि लब्धि का जो सूत्र दिया था विलियम स्टर्न ने दिया, लेकिन वर्तमान जो सूत्र चल रहा है वो किसका है? टर्मन का है। ये सब चीजें आपको रिवाइज करके आपको याद रखनी चाहिए।
आप उसको मैंने बहुत ही ट्रिक के साथ पढ़ाया था बुद्धि को, चैप्टर को। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है प्लेलिस्ट में जाइए, आप देख लीजिए, बहुत ही शानदार वीडियो है। ओके, इसके बाद आता है परिस्थिति परीक्षण विधि। परिस्थिति परीक्षण विधि ने कि परिस्थितियों का अध्ययन किया जाता है, फिर रिजल्ट निकाले जाते हैं। बोला जाता है ना 18 साल आजकल किशोरों में जो धूम्रपान जो आदत है वो बढ़ती जा रही है, ये कैसे पता चला? बहुत सारी मैं उनका अध्ययन किया, समूह में अध्ययन किया, तो हाँ उनका परिस्थितियों का अध्ययन किया और फिर रिजल्ट निकाला। तो ये परिस्थिति परीक्षण के जन्मदाता है हॉडसन और मैम। परिस्थितियां वास्तविक भी हो सकती है, परिस्थितियां काल्पनिक भी हो सकती है। यदि परिस्थितियां बनाई जाए तो वो काल्पनिक होती है। जैसे मैंने कहा कि रूसो ने अध्ययन किया इमाइल नामक पुस्तक में, इमाइल का काल्पनिक शिष्य है ना, इमाइल पुस्तक थी रूसो की, वो हम पढ़ रहे थे बाल विकास जब पढ़ा था जब। ओके, एक होता है शारीरिक परीक्षण विधि। एक आप आजकल देखते हो जैसे बोलते हैं जानिए अपने बारे में, आपके फेस की आकृति क्या है, फेस की आकृति आपकी गोलाकार है, ये है वो है, फेस कैसा है, गोल है, कैसा है, तो उसके अकॉर्डिंग जानिए कि आपकी जो पर्सनैलिटी है वो क्या है, वो कहाँ से आया, वो चीज़ें कहाँ से आया। बोलेंगे आप ईमानदार है, आप आदर्श व्यक्ति है, फला फला फला, तो वो चीज़ें कहाँ से आई? वो चीज़ें आई थी शारीरिक परीक्षण विधि के द्वारा। क्या करा? शरीर के परीक्षण, आकृतियों, शरीर के जो हमारे फेस है, इनकी आकृतियां हैं, इनके माध्यम से जब परीक्षण किया बहुत सारे लोगों पे तो रिजल्ट निकाल दिए। समझ आ रही है बात? कहने का मतलब वस्तुनिष्ठ जो विधियां हैं उसमें चार चार पांच प्रकार की होती है। निरीक्षण विधि, समाजमिति विधि, रेटिंग स्केल विधि, परिस्थिति परीक्षण विधि और शारीरिक परीक्षण विधि। तो ये पांच प्रकार की विधियां हैं जो किसमें आती है, वस्तुनिष्ठ में इंपॉर्टेंट है। वस्तुनिष्ठ विधियां कौन सी होती है, आत्मनिष्ठ विधियां कौन सी होती है और प्रक्षेपी विधियां कौन सी होती है, क्वेश्चन यहां से बनता है। तो इन चीजों का आपको ध्यान रखना होगा। समझ आ रही है बातें? समाजमिति विधि जे एल मोरेनो, ठीक है, समाजमिति विधि जे एल मोरेनो, थोड़ा स्ट्रेस भी समाजमिति विधि किसने दी, जे एल मोरेनो। एक बार आप पढ़ो, नोट्स बना लो, फिर आप सोचो कि समाजमिति विधि किसने दी थी, जे एल मोरेनो, कौन कौन सी विधियां, दिमाग से खुद से सोचने की ट्राई करो तो दिमाग में सेटिंग बैठती जाएगी। समझ आ रही है बात? इसके बाद हम देखेंगे प्रक्षेपी विधियां जो और ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनसे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, नोट्स बनाते हुए पढ़िएगा और बहुत ही शानदार छोटे छोटे शॉर्ट नोट्स है ये। रामलीला मैंने कहीं भी आप मेरे नोट्स में देखोगे रामलीला को मैंने ऐड नहीं किया, बहुत ही जो कंसाइज नोट्स है, जो सटीक नोट्स है, और सारी चीज़ों को मैंने कवर करते हुए किया है। तो आपको टेंशन की लेने की भी जरूरत नहीं है कि हमारा कुछ कवर हो पा रहा है या नहीं, सब कुछ आपको कवर कराया जा रहा है। क्वेश्चन सोल्व करोगे, मैंने हर बात कहा कि मैं बोलूंगी तो आपको बिलीव नहीं होगा, आपको लगेगा कि अपनी बड़ाई तो हर कोई करता है। तो आपको आप जब प्रैक्टिस टेस्ट कर दोगे या प्रैक्टिस करोगे, क्वेश्चन की जब प्रैक्टिस करोगे तो आपको खुद से आइडिया लगेगा मेरा जो मटेरियल है वो कितना सटीक है, तब आपको आइडिया लग जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं प्रक्षेपी विधियां क्या होती है। इसके बाद हम देखेंगे प्रक्षेपी विधियां। आत्मनिष्ठ विधि हमने देखी, वस्तुनिष्ठ विधियां हमने देखी, इसके बाद हम देखेंगे प्रक्षेपी विधियां। देखो प्रक्षेपी या प्रक्षेपण का अर्थ होता है फेंकना, यानी कि इसमें जो व्यक्ति की दमित इच्छाएं हैं, जो अचेतन दमित इच्छाएं कौन सी होती है, अचेतन मन में जो इच्छाएं होती है। मन तीन प्रकार के होते हैं, चेतन, अचेतन और अर्धचेतन। चेतन जो कॉन्शियस माइंड है, है ना, वो है, और अचेतन मन में जो सारी दमित इच्छाएं होती है वो अचेतन मन में चली जाती है, जो कि हमारे मन का नौ बाई दस भाग यानी कि नाइन्टी परसेंट भाग तो क्या होता है, अचेतन मन होता है। तो इसमें क्या होता है, अचेतन मन में दबी हुई इच्छाओं को इस विधि के द्वारा, कौन सी विधि के द्वारा, प्रक्षेपण विधि के द्वारा उन इच्छाओं को जान सकते हैं। तो व्यक्तित्व मापन की ये प्रक्षेपण विधियां, इस विधि द्वारा अचेतन मन में दबी हुई इच्छाओं को अप्रत्यक्ष रूप से पहचाना जा सकता है। तो इसमें व्यक्ति को संभलने का अवसर नहीं मिल पाता है, तो वो अपनी ओर से कोई लाग लगाव नहीं, लाग लपेटा नहीं कर सकता, अपनी व्यक्ति का जो परीक्षण है वो सही हो पाता है। और क्या होता है, दमित मानसिक क्रियाओं का बाह्य जगत में प्रक्षेपण करता है। व्यक्ति क्या होता है, दमित जो बाह्य मानसिक क्रियाएं हैं उनको बाह्य जगत में प्रक्षेपण करता है। प्रक्षेपण क्या होता है, अपने विचारों और भावनाओं को दूसरे व्यक्ति या वस्तु के माध्यम से प्रकट करना, है ना। इसमें कार्ड्स है, उन कार्ड्स को दिखाकर उनकी भावनाओं को प्रकट करी जाती है ना। तो होता है क्या, दूसरे के माध्यम से दिखाना, दैट इज प्रक्षेपण, है ना। वो होता है अपने विचारों को, अपने भावनाओं को किसी दूसरे व्यक्ति के माध्यम से या किसी वस्तु के माध्यम से दिखाना ही क्या है, प्रक्षेपण है। अब ये प्रक्षेपण विधियों में जो बहुत इंपॉर्टेंट है ये शाही धब्बा परीक्षण, इंक ब्लॉट टेस्ट, आईबीटी परीक्षण बोलते हैं। ये हरमन रोसा ने, ठीक है, हरमन रोसा ने, शाही से याद रखना है रोसा, शाही से याद क्या रखना है रोसा, हरमन रोसा ने, जो कि स्विट्जरलैंड के दिया। इन्होंने कुल दस कार्ड्स बताए, कार्ड के माध्यम से एक कार्ड देके, कार्ड दिखा के फिर कि इस कार्ड के बारे में आप क्या जानते हो, तो इस टाइप से कुछ था। तो दस कार्ड्स थे जिसमें पांच काले शाही के धब्बे थे और दो कार्ड में काले लाल शाही के धब्बे थे और तीन अन्य रंग थे। ये ध्यान, ये कभी कभार कार्ड्स भी पूछे जाते हैं कितने कार्ड्स थे और ये कलर भी पूछा जाता है, तो इनको भी आपको याद रखना है। पांच काले कलर के, दो काले लाल के और तीन अन्य रंग के थे। हरमन रोसा शाही से क्या कर दिया, रोशन कर दिया हरमन रोसा ने शाही धब्बा परीक्षण, शाही धब्बा, ये शाही का दरबा रोशा, हरमन रोसा, समझ आ रहा, आईबीटी टेस्ट। किसने क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं इसमें, एक तो ये प्रक्षेपी विधियां हैं, किसमें आती है, प्रक्षेपी विधियों में आती है। दूसरी बात, शाही धब्बा परीक्षण के प्रतिपादक कौन थे, हरमन रोसा थे, है ना। रोसा शाही, शाही से रोसा रोशन कर दिया ना, ऐसे याद रखना है। दस कार्ड्स थे, पांच काले कार्ड, दो जो दो कार्ड है वो काले लाल और तीन अन्य प्रकार के कार्ड थे। इसके बाद आता है, हाँ, इनके द्वारा क्या होता है, शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक पक्ष, तीनों के तीनों पक्षों का मूल्यांकन किया जाता है, शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक पक्ष का। दूसरा है प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण। प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण या कथानक बोध परीक्षण टीएटी का, इसको देखो दो बोलते हैं, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण कह दो या कथानक अंतर्बोध परीक्षण कह दो टीएटी। इसमें कार्ड्स होते हैं थर्टी प्लस वन, तीस प्लस एक कार्ड होते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तीस कार्ड में देखो दस मेल के लिए, दस फीमेल के लिए, दस दोनों के लिए, यानी कि मेल के लिए प्लस फीमेल दोनों के लिए, और एक कार्ड होता है जो खाली होता है, ये आपको ध्यान रखना है। कई बार कार्ड्स पे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो कथानक बोध परीक्षण या अंतर्बोध परीक्षण मॉर्गन मुरे, ठीक है, मॉर्गन मुरे ने क्या दिया था, कथानक बोध परीक्षण या प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण टीएटी। टीएटी टेट क्या है, मॉर्गन मुरे, है ना, टीएटी मॉर्गन मुरे, जबकि आईबीटी हरमन रोशा, याद रखना है। अभी हम पढ़ेंगे बालकों का शाही बालक सीबीटी, है ना, वो होता है लियोपोल्ड बेलोक, बेलोक बालक से हमें रखना है बेलोक, ठीक है। तो ये है मॉर्गन और मुर्रे। मुर्रे ने क्या करा, कथानक बोध परीक्षण करा, या मॉर्गन मुर्गेन, मॉर्गन मुर्रे ने प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण या कथानक बोध परीक्षण मॉर्गन मुर्रे 1935, ठीक है, याद रखना है इस चीज को। कार्ड्स क्या थे, इनका जो परीक्षण है चौदह वर्ष से अधिक आयु के बच्चों के लिए उपयोगी है और इसमें बच्चे की आवश्यकता, अभिवृत्ति और संबंधों का ज्ञान होता है। इसमें कथानक बोध परीक्षण या अंतर्बोध परीक्षण, इसके प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण मॉर्गन मुरे, टीएटी मॉर्गन मुरे, ठीक है। और ये जो है सी आई बी टी, ये क्या है, हरमन रोशा, शाही से उसको क्या करा, रोशन करा, तो हरमन रोशा। और इसको याद रखना है, ये क्या है, प्रासंगिक अंतर पर मुर्रे, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण या मॉर्गन मुरे, मोर, मुरे याद रखोगे मॉर्गन याद रह जाएगा। कथा किसकी थी, मुर्रे की कथा थी, मॉर्गन की कथा थी, है ना। एक मॉर्गन मुरे की कथा थी कथानक बोध परीक्षण 1935 में। इसमें 31 कार्ड्स थे, इसमें 10 कार्ड्स थे। ये कार्ड्स की संख्या भी आपके लिए उपयोगी है। प्रक्षेपण जो विधियां हैं इनके फ्राइड के द्वारा आ, सबसे पहले प्रयोग में भी ली गई और फ्राइड के द्वारा ही इनका सबसे पहले प्रतिपादक ही फ्राइड है, तो ध्यान रखना फ्राइड, क्योंकि चेतन है, चेतन मन वाला ये जो हकारात्मक मॉडल दिया था ये किसने दिया था, फ्राइड ने दिया था। तो प्रक्षेपी विधियां किससे संबंधित है, फ्राइड से संबंधित है। क्या है, अचेतन मन में दमित इच्छाओं को किसके माध्यम से जाना जाता है, प्रक्षेपी विधियां। प्रक्षेपण क्या है, अपने विचारों, अपनी भावनाओं को किसी दूसरे माध्यम, किसी या दूसरे वस्तु के माध्यम से प्रकट करना ही क्या प्रक्षेपण होता है। और अचेतन मन में दमित इच्छाओं को प्रक्षेपी विधियों के माध्यम से ज्ञात किया जाता है। और पहली है शाही धब्बा परीक्षण, दूसरी है प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण।